आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर आपने थमनेल बिल्कुल सही पड़ा एक जुलाई 2021 से परचेजिज के उपर एक नया टेक्स लगने वाला है जिसका नाम है सेक्शन 194 क्यू टीडिये सही है ठीक है तो आप इस गलत फैम हो जाएंगे तो पहली चीज इस सेक्शन की हैडिंग पढ़ लीजिए इस सेक्शन की हैडिंग क्या कहते है डिड़क्शन ऑफ टेक्स एड्ट सोर्स ओन पेमेंट ऑफ सर्टेन सम फोर परचेज और तो पहली बात तो आपको यह समझने एक टीडिये से इंकम टेक्स वाला ठीक है जैसे होता ना 194H, 194J वो वाला टीडिये से उसी में सेक्शन एड़ कर दिया गया है 194Q लेकिन यह वाला जो सेक्शन लगेगा है सिर्फ लगेगा परचेज और गुड्स पे अगर मैं इसे एक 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 जामपल से समझाओ तो ऐसा समझेए अगर आपका यह पी एंडेल बड़े लोग मतलब लास्ट यहर में जिनकी टर्न ओवर 10 करोड से जाता है तो अगर किसी की टर्न ओवर 20-21 में 10 करोड से जाता है तब उनके ओपर यह सेक्शन लगेगा और तब लगेगा जब आप परचेज और गुड्स करते हो और यहां पर इस बात को समझना आपने प परचेज करा उस पर कोई TDS नहीं लगेगा इस सेक्शन नहीं लगेगा अगर मैं बात करूँ इस वाले व्यक्ति पर यह सेक्शन नहीं होगा अगर 50 लाग से ज्यादा का खरीदा तब एपली केबल होगा इस बात को और समझना अब कई लोग कह रहे हैं सर अगर मैं माल परचेज करके लाता हूँ चाइना से तो चाइना इस पर भी अपली केबल हो जागा नहीं भी या यह उनी विक्ति पर एपली केबल समझेगा यह पेमेंट के ऊपर एपलाई नहीं हो रहा कई लोग कह रहे हैं सर मेरी बैलेंशीट में मेरा एक क्रेडिटर खड़ा हुआ है मेरा एक क्रेडिटर खड़ा हुआ है जिसकी मुझे 70 लाग की पेमेंट करनी है अगर आपका एक क्रेडिटर खड़ा हुआ है तब इस पर यह section नहीं लगेगा अगर आपने financial year अगर आपने financial year टिके ना 21-22 में उससे अगर purchase करी है अगर उससे purchase करी है कितने लाग रुपे से जादा गी 50 लाग रुपे से जादा गी तब उस पर यह section apply होगा otherwise अब एक विक्ति कहरा है सर मैंने financial year 21-22 में अप्रेल से लेकर जून तक कब से जी अप्रेल से लेकर जून तक जब तक यह section आया ही नहीं मैंने 80 लाग की परचेज कर ली क्या मेरे उपर भी अप्लाई होगा नहीं भाई ये तेरे उपर अप्लाई नहीं होगा लेकिन इस बात को समझ लेना अगर तुमने अप्रेल से जून में 80 लाग की परचेज कर ली मिस्टर एक से और एक जुलाई से यह सेक्शन अप्लाई हो गया अगर आप मिस्टर एक से अब मानलो 5 लाग उर्पे का कुछ भी परचेज कर लेते हो तब भी आपके ओपर यह सेक्शन लग जाएगा मनलब यह पूरे फिरेंशल यह 21-22 के लिए देखनी है चाहे वो आपने अप्रेल से जून में ले ली हो या आप उसे जुलाई के बाद ले रहे हो अगर आपने अप् सेक्शन लग जाएगा अब यह लगता कैसे इस बात को समझना इस सेक्शन में लिखा हुआ है ड्यू और पेमेंट विच एवर ही जर लिया मतलब की माल आ गया आपनो उसकी पेमेंट करो या ना करो आपको टीडियस काट कर जमा कराना है कैसे जमा कराना है जी अगर आपने उसका जो एकाउंट है उससे पचास लाग से उपर की परचेज कर ली होगी तो आपको टीडियस काट कर हर साथ तारिक को जमा कराना है अगर आपने परचेज इस नहीं करी आपने क्या कर दिया उसे पेमेंट कर दी एडवांस पेमेंट कर दी तब यह सेक्शन लग जाएग तो उसके उपर भी यह वाला सेक्शन लग जाएगा एडवांस के बेसिस पर अब हमारा अगला कोश्चन यह आता है कि सर इस वाले केस में जीएस्टी का क्या होगा मतलब क्या बात है कि अगर आप परचेज करकर लाते हो मानलो मिस्टर एक्स से अब मिस्टर एक्स ने तो इस बात को समझ लो यहां पर क्लारिफिकेशन कुछ नहीं है तो यहां पर जो जीएस्टी कटेगा वह एक करोड अठारा लाग पर कटेगा अगर इसके अंदर कुछ और इंसीडेंसल एक्सपेंसी जोंगे तो उस पर भी कटेगा मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहां पर लिखा हूँ है पेइमेंट ऑफ सर्टेन संब फॉर पर्चेज और गुर्सी यहां पर जीएस्टी की बात ही नहीं की गई उन्हां नहीं का जितना आप सम पेड़ करोगे जितना सम आप क्रेडिट करोगे उस पर जीएस्टी गटेगा यह वाली बात क्लियर हो है बज़े तक परवीन बंसली आएंगे और मैं दोनों लोग आपको इस सारे सेक्शन के बारे में पताएंगे इसके अंदर क्या होगा पूरे टीडियस के जितने भी सेक्शन है सबको ओवर्वीव दे देंगे आपको रिटन कैसे फाइल करते हो सार ओवर्वीव देंगे त परवेंगे तो अगर आप चाहो तो हमारे इंकम्म ट्क्स की पैय पैंट राइब भी इन vivid के ले सकते हो थाइं है विडियो कैसे लगी मुझे कमेंट्बोक्स में लिखकर बताना 194 क्यों clear हो गया या नहीं हो गया पूरा clear हो गया होगा तो डर्णा नहीं है पहले समझना है किस पर applicable होगा किस rate से applicable होगा यह import transaction पर applicable नहीं होगा चलिए इस वीडियो को यहीं कटम करते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद thank you for watching